Friends, भारत Renewable Energy Resources में जितना Commanding Position में होगा, उतना ही बड़ा बड़लाव वो पूरे विश्व में लासन पा है. ये बजेट भारत को Global Green Energy Market में एक लीड प्लेयर के रुप में स्थापित करने में भी एहम भूमिका निभाएगा. इसलिए मैं आज एनर्जी वर्ल्ड से जुड़े हर स्टेकोलर को भारत में निवेश के लिए आमंत्रित करता हूँ. विश्व आज अपनी Renewable Energy Supply Change को डाइवर्थिफाई कर रहा है. ऐसे में इस बजेट के माद्यम से भारत ने हर Green Investor को अपने यहां निवेश का बहत्रीन अवसर दिया है. यह इस सेक्टर में आ रहे स्टार्ट अप्स के लिए भी बहुत ही उप्योगी साबित होने जा रहा है. साथियों, 2014 के बाद से ही भारत Major Economist में Renewable Energy Capacity Edition में सबसे तेज रहा है. हमारा track record बताता है कि Renewable Energy Resources को लेकर भारत जो लक्षत तय करता है उसे समय से पहले पुरा करके दिखाता है. हमारी installed electricity capacity में 40% non-fossil fuel के युगद्यान के लक्ष को भारत में 9 साल पहले ही प्राप्त कर लिया. पैट्रोल में 10% ethanol blending के लक्ष को भी भारत ने 5 महिना पहले ही हासिल कर लिया. 20% ethanol blending के लक्ष को भी भारत ने 2030 से कम करके 25-26 तक पुरा करने का निर्धारित किया. वर्ष 2023 तक 500 गीगवोट non-fossil based electricity capacity हासिल करके रहेगा. हमारी सरकार जिस तरह बायो फ्यूल्स पर जोड़ दे रही हैं, वो सभी इन्वेस्टर्स के लिए बहुत बड़ी opportunity लेकर आया है. अभी हाल ही मैं मैंने E20 फ्यूल को भी launch किया है. हमारे देश में एग्री बेस्ट की कमी नहीं है. ऐसे में देश के कौने कौने में इथेनोल प्रांट की स्थापना के मोके को इन्वेस्टर्स को छोड़ना नहीं चाहिए. भारत में solar, wind, biogas का जो potential है वो हमारे private sector के लिए किसी gold mine या oil field से कम नहीं है.